जाए आपने की अधर लोग जब कभी आप वाटसेप पे किसी को मैसेज करते हैं तो उनमें से कुछ जगों से तुरंत रिपलाई आ जाता है जैसे ठांक्स फॉर मैसेजिंग अस हाउ किन आ हेल्प यू इन मैसेज़ को आटो रिपलाई मैसेज कहते हैं या फिर अवे message डाल देते हैं अगर वो offline है तो automatic उनके recording message जो है उनके client तक पहुँच जाता है जिससे वो बाद में फिर contact कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने WhatsApp के अंदर आप भी ऐसे अवे message या फिर auto reply message set कर सकते हैं इसके लाँ गाइस रिसेंटली मैंने अपने चैनल पर वीडियो अप्लोड किया है जिसमें YouTube security को ले करके मैंने एक वीडियो बनाया है अगर आपका YouTube चैनल है तो आप उसको सेक्योर कर लेजिए क्योंकि आजकल चैनल जो है बहुत हैक हो रहे हैं उसमें मैंने कुछ settings बताया है जिसको activate करने के बाद आपके चैनल को कोई hack नहीं कर सकता बिना आपके permissions के बगएर सो आप अपने YouTube चैनल के अंदर setting करने के लिए उस वीडियो को देख लेना लिंक उपर आई बटन मिल जाएगा साथ में इस वीडियो का description box में मिल जाएगा सो चलिए आप जानते हैं अपने WhatsApp के अंदर auto reply या फिर away message कैसे set करने के लिए आपको WhatsApp business का application होना चाहिए नॉर्मल WhatsApp के अंदर नहीं होता है WhatsApp बिजनेस के लिए लोग यूज करते हैं इसके अंदर ये फीचर होता है कि आप auto reply सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आपको क्या करने WhatsApp business इंस्टॉल कर लेना है और इसके अंदर अपने mobile से लॉग इन हो लेना है इसके बाद आपको अपना WhatsApp उपन करना है देन आपको यहां पर यहां पर सैडिंग पर क्लिक करना है यहां पर अगर आप WhatsApp business account यूज कर रहे हैं तो यहां पर अवे message में अगर आप यहां पर कोई भी message आपने according type कर सकते हैं जैसे मैंने डाल रखा है मैं services प्रवाइड करता हूं डिजाइन से रिलेटेड तो यहां पर मैं डाल रखा हूं welcome to technology 489 अभी मैं offline हूं जल्दी reply करूंगा वैससे आपको क्या डिजन करना है और नीच welcome to my channel ऐसे करके यहां पर कुछ already यहां पर type भी है thank you for contacting technology 489 please let us know how we can help you तो यहां पर इसको अप जैसे ही activate करेंगे यह message जो है अगर आप offline है तो automatic चला जाएगा इसके अलामा जो है यहां quick reply में आप कुछ messages set कर सकते हैं जैसे कि बहुत बार क्या होता है कि बहुत सारे professional जो business यूज करते है WhatsApp को उनको बहुत सारे similar message जो एक ही जैसे message बहुत बार type करना पड़ता है तो यहां पर setting को on करने के बाद आपको बार बार एक ही message को type नहीं करना होगा वह आप यहां पर set कर देंगे और उसका एक shortcut generate कर देंगे तो क्या होगा कि वह जैसे ही आप उस shortcut पर क्लिक करने के वह message automatic जो है चला जाएगा तो यहां पर setting करने के लिए simply आपको जो भी आप यहां पर set करना चाहते है जाए ऑवे messages तो इस पर आपको klik करना है यहां पर automatic एक पहले से message होगा by default तो उसको change करने के लिए आपको यहाँ पैंसल वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी आप चाहते हैं वह एड़ कर सकते हैं आड़ करने के बाद सिंप्ली आपको नीचे यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है यह सेव हो जाएगा यहाँ पर ऐसे ही आप गृटिंग मैसेज भी टाइप कर सकते हैं गृटिंग मैसेज टाइप करने के लिए सिंप्ली आपको यहाँ पर इस इनेबल करके और इस पैंसल वाले आईकन पर क्लिक करके जो पहले से यहां by default है उसको हटाके आप अपने recording डालके यहां के पर क्लिक कर देना है यहां save पर क्लिक कर देना है इस feature को enable करके आप अपने clients से या फिर आप अपने logo से हमेशा connected रहेंगे सुकर जो अमीद करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करें और ऐसे interesting और tech वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें साथ ही बेल अकान को प्रेस करें ताकि मेरी हरनी वीडियो को notification आपको मिलती रहे तो चले मिलता हूँ अपनी next वीडियो में तब तब के लिए बबाई